ranchi के कुख्यात gangster Genda Singh को लोग आज भी नहीं भूले हैं। सुपारी किलर लखन सिंह और उसका छोटा भाई genda singh का एक जमाने में हटिया तुपुदाना इलाके में आतंक का पर्याय था। वही genda singh अब जेल से बाहर आ गया है। पिछले सात वर्षों से बिरसा मुंडा केंद्रीय कारागार में बंद ranchi का यह कुख्यात अपराधी जमानत पर जेल से बाहर आ गया है। ranchi पुलिस उसके खिलाफ कोई भी साक्ष्य नहीं जुटा पाई और न ही किसी ने उसके खिलाफ कोर्ट में गवाही दी, इसलिए वह ज्यादातर मामलों में बरी हो गया। जो केस लंबित थे उनमें उसे जमानत मिल गई। हालांकि बीते चार अगस्त को ranchi डीसी ने कुख्यात gangster Genda Singh समेत आधा दर्जन से अधिक अपराधियों पर सीसीए लगाने का आदेश दिया था। जिन अपराधियों पर सीसीए लगाने की अनुशंसा की गई थी उनमें राशिद अंसारी, शेख अंसारी उर्फ बघेला, रंजीत साव, फरहान अंसारी उर्फ चरकू मैना और अमित कुमार उर्फ सोनू शर्मा शामिल थे। सभी पर सीसीए के तहत कार्रवाई करते हुए यह निर्देश भी जारी किया गया था कि किसी भी हाल में इन्हें जेल से बाहर नहीं निकलने दिया जाए। इन सभी अपराधियों पर हत्या, रंगदारी, जमीन कारोबारी और बिल्डरों द्वारा रंगदारी नहीं देने पर हत्या या उन पर जानलेवा हमला करने का आरोप है। ranchi पुलिस ने पहले से ही genda singh के खिलाफ लगातार सीसीए लगवाकर जेल के सलाखों के अंदर रखा था। इस बार भी सीसीए लगाने का प्रस्ताव भेजा गया था, लेकिन बोर्ड से स्वीकृत नहीं मिलने के कारण genda singh के जेल से बाहर आने का रास्ता साफ हो गया। ranchi के हटिया इलाके का रहने वाला genda singh कुख्यात अपराधी है। उसे तुपुदाना इलाके का आतंक कहा जाता है। genda singh अपने बड़े भाई लखन सिंह के साथ मिलकर अपने गिरोह का संचालन किया करता है। खास तौर पर जमीन पर कब्जा करना और जमीन माफियाओं की मदद करना ही उसका मुख्य पेशा है। भू माफियाओं में तो गेंदा की तूती बोलती है। साल दो हज़ार पंद्रह में तुपुदाना चौक पर जमीन कारोबारी राकेश राम के निजी बॉडीगार्ड मनोहर झा और ड्राइवर राजेंद्र राम की हत्या कर genda singh ने अपराध की दुनिया में कदम रखा था। गेंदा पिछले कई सालों से जेल में बंद था। दरअसल genda singh कई मामलों में साक्ष्य और गवाह नहीं मिलने के कारण पहले ही बरी हो गया था। एक मामले में पांच साल की सजा पूरी कर ली थी। वहीं एक अन्य मामले में उसे जमानत मिल गई थी, लेकिन ranchi पुलिस ने लगातार सीसीए लगवाकर करीब दो साल तक उसे जेल में रखा, पर अंततः वह सोमवार को जमानत मिलने के बाद जेल से बाहर आ गया। genda singh का बड़ा भाई लखन सिंह कुख्यात पेशेवर शूटर था।
लखन सिंह आठ साल पहले तुपुदाना थाना हाजत से फरार हो गया था। उसे हाजत से भगाने में Genda Singh ने भी मदद की थी। जब ranchi पुलिस उसकी खोज में सरगर्मी से लगी तो शूटर लखन ने अपने इलाके में यह अफवाह फैला दी कि वह मारा जा चुका है। लखन गिरोह की कमान अब उसके भाई Genda Singh ने संभाल ली है, परंतु कुछ दिनों बाद सूचना आई कि उसे दूसरे राज्य में देखा गया है। इसके बाद वह लौटकर ranchi नहीं आया। अब यहां भी लोग उसकी मौत की खबर को सच मान चुके हैं, परंतु पुलिस रिकॉर्ड में वह आज भी जिंदा है। सात साल पहले मोस्ट वांटेड Genda Singh को ओडिशा में पकड़ा गया था। वहां वह अपनी पहचान छुपाकर रह रहा था। तुपुदाना इलाके का आतंक कहा जाने वाला Genda Singh ने जीटी यानी गुंडा टैक्स वसूलने से अपराध की शुरुआत की थी। तब उसके बड़े भाई लखन सिंह से कारोबारी खौफ खाते थे। वह बिल्डरों और जमीन दलालों के मामलों को मैनेज करता था। उसे सुपारी किलर के नाम से भी जाना जाता था। उसी की राह पर चलते हुए Genda Singh ने भी जमीन के एक मामले को लेकर सरेआम दिन दहाड़े डबल मर्डर कर खौफ कायम कर दिया। फिर उसके जुर्म बढ़ते चले गए। उसके टारगेट पर जमीन कारोबारी और व्यवसायी ही रहे। इतना ही नहीं, तुपुदाना इलाके में जमीन खरीद बिक्री करने वालों से भी वह गुंडा टैक्स लेने लगा था। उसे जीटी दिए बिना जमीन की कोई डील हो ही नहीं सकती थी। अपराधी Genda Singh के संपर्क कई सफेद पोश के साथ भी थे। वह हटिया और तुपुदाना इलाके में युवाओं को अपने साथ जोड़ने के लिए अक्सर ही कई तरह की खेल प्रतियोगिताएं कराता रहता था। Genda Singh का खास साथी बुआ का खौफ भी इस इलाके में सिर चढ़कर बोलता था। वर्ष 2014 में तुपुदाना चौक में दबंग लाल अशोकनाथ शाहदेव की हत्या कर दी गई। इस हत्याकांड के सूत्रधार के रूप में Genda Singh का नाम उछला। साथ ही हत्या का आरोप बुआ पर लगा। इसके बाद लगभग दो साल तक वह पुलिस के साथ लुकाछिपी खेलता रहा। इसके बाद 2016 में पुलिस को उसे गिरफ्तार करने में सफलता मिली। अब यह कुख्यात Genda Singh जेल के बाहर है। उसके बाहर आते ही हटिया और तुपुदाना इलाके में जमीन कारोबारी, बिल्डर और व्यवसायी एक बार फिर दहशत में हैं। हालांकि ranchi पुलिस की माने तो Genda Singh के जेल से बाहर आने के बाद से ही उस पर नजर रखी जा रही है। उसकी एक एक मूवमेंट पर पुलिस की नजर है।